राधे राधे। सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोखर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
राधे राधे, Sunita Knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमने ये ड्रेस बनाई थी जो बहुत ही प्यारी सी ड्रेस है नीटिंग के अंदर, और इसी के साथ का जो है हम कैप बनाने वाले हैं जो बहुत ही सिंपल सा बनाएंगे। तो हमने कुछ फंदे डाल के तैयार कर लिए हैं। ये हमने नेक के हिसाब से डाले हैं। ये हमने नेक पे सोलह फंदे डाले थे, तो उसी का डबल ये बत्तीस फंदे हैं और दो फंदे हम एक्स्ट्रा डालेंगे, यानी कि हमने चौंतीस फंदे डाल लिए हैं। ठीक है, अब हम बनाएंगे उल्टी उल्टी सिलाइयाँ इस तरीके से, एक दो ऐसे करके हम ये चौंतीस फंदे हमारे, मतलब कि दो फंदे बस हमने एक्स्ट्रा लिए हैं नेक से। तो ऐसे उल्टी उल्टी हम बना लेते हैं सिलाई। पहले हम दो बनाते हैं और फिर हम धागा चेंज करेंगे। ठीक है, तो देखिए दो सिलाई हमने बना ली। अब हम धागा चेंज करेंगे। तो इस तरीके से दो सिलाइयाँ इस कलर से भी हम उल्टी उल्टी बना लेंगे इस, और उसके बाद येलो कलर से दो सिलाइयाँ बनाएंगे। तो टोटल हमारी छः सिलाइयाँ हो जाएगी। दो सिलाइयाँ इसकी बनाकर फिर येलो कलर से बनाएंगे दो सिलाइयाँ। तो इस तरीके से बनाकर फिर आते हैं। तो ये देखिए हम फिर से अपनी दो दो सिलाइयाँ बनाकर अपनी जगह पे आ गए हैं, यानी कि देखिए इस तरीके की लाइन बन गई है। दो सिलाइयाँ इसकी, दो इसकी, दो इसकी, छः सिलाइयाँ हमने बना ली हैं। अब हमने क्या करना है, फिर से धागा कलर चेंज करेंगे और एक सिलाई उल्टी बना लेंगे, क्योंकि हमारी उल्टी साइड है तो ये सिलाई हम पूरी उल्टी बना लेते हैं। तो देखिए उल्टी बनाकर हम यहाँ आ गए अपनी, ये हमारी सीधी साइड है। अब हमने क्या करना है, पहला फंदा तो हम इसी तरीके से उतार लेंगे और दो फंदे इस तरीके से दो का एक कर देंगे। ठीक है, फिर आगे दो का एक कर देंगे। इस तरीके से हम इन फंदों को आधा कर देंगे, फिर दो का एक कर देंगे।
तो टोटल हमारे बीच में सोलह फंदे रह जाएँगे और एक इधर एक इधर हमने एक्स्ट्रा लिया था। तो देखिए हमने दो का एक कर दिया, सोलह फंदे हमारे बीच में रह गए और एक इधर और एक इधर हमारा एक्स्ट्रा था। तो ये हमारे हो गए सत्रह अठारह फंदे, ठीक है। अब हम ये धागा नहीं लगाएँगे, सिर्फ इसी से बनाएँगे येलो कलर से। तो फिर से हम उल्टी साइड आ गए तो यहाँ पर हमारी उल्टी सिलाई बनेगी। अब हम येलो कलर से उल्टी सीधी सिलाइयाँ बनाएँगे। टोटल हम छः सिलाइयाँ बनाएँगे। और ये कैप जो है आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा बना सकते हो। आपको कितना ऊंचा बनाना है, कई लोग छोटा बना पहनाना पसंद करते हैं, कई लंबा पहनाना पसंद करते हैं, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम छः सिलाइयाँ ये उल्टी बनाई हमने और यहाँ से हम सीधी बनाएंगे। तो ऐसे एक सीधी एक उल्टी सिलाई बना के तैयार कर लेते हैं, छः सिलाइयाँ टोटल। तो देखिए हमने छः सिलाई बना ली। आपको इस तरफ से उल्टी तरफ से ऐसे लाइनें गिननी है आपको। ये देखिए ऐसे छः, एक दो तीन चार पाँच और छः जो बन चुकी है वो छः सिलाई हैं। तो छः सिलाई हमारी हो गई। तो ये जो हमारी ऊंचाई है ये आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हो। अगर आपको दस बनानी है तो आप दस भी बना सकते हो, ठीक है। तो अब हमने क्या करना है, ये देखिए यहाँ पर दो का एक कर देना, पहला फंदा बिना बुना ले लेंगे और बीच के फंदों को इस तरीके से दो का एक कर देंगे। ये देखिए इस जैसे पहले किया था ना, सेम ऐसे ही। तो ये सोलह अठारह फंदे हमारे। तो देखिए हमने बीच के फंदों को दो का एक कर दिया और दोनों किनारे पर हमारा एक एक फंदा था। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ बीच के हैं, नौ और दस, टोटल हमारे दस फंदे हैं। अब हम क्या करेंगे, देखिए इन सब फंदों को एक एक करके इस धागे में ले लेंगे ऐसे। तो ये हमारा धागा थोड़ा छोटा रखना है जिससे ही हमें इस तरीके से निकाल दें। तो इसमें आप सुई का इस्तेमाल भी कर सकते हो, लेकिन मैं आपको ऐसे सिलाई में ही बुनते हुए ऐसे निकाल दें जिससे ये सारे फंदे हमारे इस सिलाई सॉरी इस डोरी के अंदर आ जाएंगे उनके अंदर, और फिर हम इसकी सिलाई करेंगे। और एक चीज़ का और ध्यान रखना है आपने, जब हम यहाँ फंदे डालेंगे तो लूज़ फंदे डालने हैं। अगर आपने नीचे से टाइट फंदे डाल दिए तो आपकी कैप की शेप सही नहीं आएगी, ठीक है। और उसे लूज़ लूज़ बनाना भी है फर्स्ट लाइन को, लूज़ ही फंदे डालने, लूज़ ही आपको बनाना है।
या आप मोटी सिलाई में डाल के, क्योंकि बहुत टाइट बना देते तो नीचे से फिर अच्छा नहीं आता। ठीक है, तो ये हमने सारे फंदे ऐसे निकाल लिए। अब हम सुई लेके आते हैं और फिर इसको सिलाई करते हैं। ठीक है, तो ये हमने सारे निकाल दिए, सिलाइयों को एक जगह रख देते हैं। तो देखिए ये धागा हम इस तरीके से सुई में डाल लेते हैं और ऐसे ऊपर की तरफ से हमने ऐसे खींचना है। पहले तो इसको ऊपर से बंद करना है, ठीक है। चाहे तो आप इस तरीके से एक बार और सारे फंदों को सुई में लेते हुए, ये देखिए ऐसे फिर से ऐसे गोलाई में हमने यहाँ से ऐसे खींचेंगे तो ये बंद हो जाएंगे। ठीक, ठीक है, यहाँ से ऐसे बंद करने के बाद में ऐसे उल्टी साइड से हम इनको यहाँ से ऐसे सिल देंगे इस तरीके से। तो इस कैप को चाहे तो आप इसी तरीके से भी पहना सकते हैं। तो ये ऐसे सिल गई है, इसको हम ऐसे सीधा करेंगे तो आप इसी तरीके से इस कैप को पहना सकते हो। धागा कट कर देते हैं हम। तो देखिए ऐसे ही पहना सकते हो। तो ये थोड़ा सा ऐसे फ्रिल वाली नहीं बनाई, उसके लिए हमें ज़्यादा फंदे चाहिए होते हैं। ये कैप मैंने पहले भी बनाई है और आज हमारे मंदिर में कान्हा जी छः नंबर कान्हा जी ने सेम यही कैप पहनी हुई है जो मैं पहले ग्रीन कलर की बना चुकी। तो इस तरीके से आती है ढकी हुई इस तरीके से, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी पहना सकते हो, लेकिन हमने इसे थोड़ा सा चेंज किया है। और ये देखिए हमने ऐसे थोड़े से धागे, हमारे पास ज़्यादा ऊन नहीं है इसलिए हमने ऐसे फोल्ड करके ऐसे बीच में से बांध दिया है। और इसको हम सुई में ऐसे डालकर, ये हमारी कैप है ऊपर की तरफ से, यहाँ पर हम एक छोटा सा ये सेंटर से बिल्कुल ऊपर की तरफ से यहाँ से हम ऐसे सुई डालेंगे। और ये देखिए ऐसे निकाला और इनको ऐसे मतलब ऊपर की तरफ हमने लगा देने धागे ये, ठीक है। और इसको फिर जो भी फोल्ड वाला धागा है उसको कट करके छोटा सा, मतलब कि ज़्यादा बड़ा पम भी नहीं कह सकते इसको, बस हमने ऐसे ये देखिए ऐसे बांध दिया, ठीक है। और इनको कटिंग कर देंगे सिंपल सी, लेकिन बच्चे के लिए तो बहुत प्यारी कैप है। तो हमारे तो कान्हा जी छोटे बाल गोपाल हैं, तो उन पर इस तरीके की कैप अच्छी लगेगी। तो ये देखिए कुछ ऐसे आ गया। और इनको यहाँ से कट कर देते हैं। तो थोड़ा सा बराबर देख लेंगे इस तरीके से फोल्ड को।
तो आप देख सकते हो बिल्कुल सिंपल भी है और कुछ अलग भी है। और ये पहन के कान्हा जी कुछ इस तरीके से आएंगे, ये लूज़ लूज़ रहेगी इसी तरीके से। ऊपर से कान्हा जी के सर की जो शेप आ जाएगी, क्योंकि हमने ये बनाई है अपने 3 नंबर कान्हा जी के लिए, तो ये चीज़ हमारी कम है। और ये इस तरीके से उठी उठी रहेगी और यहाँ से हम ऐसे पहनाएंगे तो कान्हा जी के फेस पे ऐसे लूज़ आएगी और यहाँ पर आप बाल पहनाएंगे तो वो भी सुंदर लगेगी। तो कुछ इस तरीके से आएगी कैप। तो ये हमारी कैप बनाई है हमने 3 नंबर कान्हा जी के लिए। तो मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, है ना, बिल्कुल अलग। पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा और राधे राधे लिखना ना भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। राधे राधे।